भारत में यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं है, मतलब कोई भी एक कानून हर धर्म पर लागू नहीं होता। यही कारण है कि भारत में शादी से संबंधित कानून भी अलग अलग हैं। वहीं divorce को लेकर भी अलग कानून है। लेकिन इस वीडियो में आज मैं बात करूंगी Hindu Marriage Act 1955 या हिंदू विवाह अधिनियम 1955 की। पहले ये जान लेते हैं कि हिंदू मैरिज एक्ट 1955 क्या कहता है। इस एक्ट के सेक्शन 5 में बताया गया है कि वैलिड मैरिज कब मानी जाएगी। लड़की और लड़का पहले से शादीशुदा नहीं होने चाहिए। अगर शादी हुई हो तो तलाक हो चुका हो या महिला या पुरुष के स्पाउस जीवित नहीं हो। दोनों एक दूसरे से डिग्रीज ऑफ प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में भी नहीं होने चाहिए और साथ ही दोनों एक दूसरे के सपिंड भी नहीं हो सकते। अब अगर इनमें से कोई भी कंडीशन वॉयलेट हुई तो ऐसी शादी नल एंड वॉइड होगी या अमान्य होगी और दोनों में से कोई भी पार्टी कोर्ट में सेक्शन 11 की पिटिशन फाइल कर कोर्ट से ये डिक्लेरेशन ले सकती है। वहीं सेक्शन 5 के मुताबिक एक कंडीशन या शर्त ऐसी भी है जहां शादी अमान्य नहीं होती लेकिन उसे अमान्य करार दिया जा सकता है। ऐसे में ये जानते हैं कि ये कंडीशन क्या है। शादी के समय दोनों में से अगर कोई भी अनसाउंडनेस ऑफ माइंड से ग्रसित हो या ऐसी किसी बीमारी से जूझ रहा हो जिसके कारण वो शादी करने के लिए या बच्चे पैदा करने के लिए सक्षम ना हो या उसे पागलपन के दौरे पड़ते हों, तो ऐसी सिचुएशन में शादी के 1 साल के अंदर शादी को अमान्य करार देने की पिटिशन कोर्ट में फाइल की जा सकती है और इसमें कुछ और कारणों की भी सहायता ली जा सकती है, जैसे कि दूसरी पार्टी की इम्पोटेंस या नपुंसकता का कारण से कॉन्ज्यूमेट ना हो पा रही हो शादी, या शादी का कंसेंट फोर्स से लिया गया हो, या दूसरी पार्टी के बारे में किसी अहम जानकारी को छुपाकर या गलत बताकर फ्रॉड से शादी की गई हो, या शादी के समय लड़की किसी और से गर्भ धारण किए हुए हो। यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि इन सभी कारणों में शादी के 1 साल के भीतर ही शादी को अमान्य करार देने के लिए आप कोर्ट जा सकते हैं। लेकिन जहां फ्रॉड या धोखा हुआ हो तो जिस दिन फ्रॉड की जानकारी प्राप्त हुई थी उस दिन से 1 साल तक का समय मिल जाता है। जहां शादी के समय लड़की पहले से किसी और से प्रेग्नेंट हो तो ऐसे में अगर हस्बैंड इस ग्राउंड पर शादी को अमान्य करार दिलवाना चाहे तो उसे कोर्ट को ये साबित करना होगा कि शादी के समय वो इस बात से अनजान था और ये भी कि इस जानकारी के पता चलने के बाद उसने अपनी इच्छा से लड़की से कोई संबंध नहीं बनाए। अगर किसी कपल ने मैरिज का रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है तो हिंदू मैरिज एक्ट में रजिस्ट्रेशन ज़रूरी तो है, लेकिन ऐसा नहीं है कि रजिस्ट्रेशन ना होने के कारण शादी अमान्य हो जाएगी। सेक्शन 5 के मुताबिक ये भी ज़रूरी है कि लड़का कम से कम 21 साल की उम्र का हो और लड़की कम से कम 18 साल की उम्र की हो। ऐसा ना होने से शादी अमान्य नहीं होगी, लेकिन ऐसी शादी करवाने के लिए जो लोग जिम्मेदार थे वो लोग सज़ा के लिए लायबल ज़रूर होंगे और पार्टीज कोर्ट से divorce की मांग कर सकती हैं। हिंदू मैरिज कस्टमरी राइट्स और सेरेमनीज को फॉलो करके भी की जा सकती है और जहां ऐसी सेरेमनी में 7 फेरे लिए जाने का रिवाज हो, वहां 7वें फेरे के बाद ऐसी शादी को संपन्न माना जाएगा। और इसी तरह कुछ अलग कस्टम्स को भी इस एक्ट में रिकग्नाइज किया गया है, जिसमें एक दूसरे को माला पहनाना या अंगूठी पहनाना शामिल है। हिंदू मैरिज एक्ट में शादी को भले ही अमान्य करार देने के प्रावधान हैं, लेकिन कानून में इस बात का खास ख्याल रखा गया है कि जहां शादी को अमान्य करार दिया जाए, वहां ऐसी शादी के दौरान जन्म ले चुके या कंसीव्ड बच्चे नाजायज़ या इलिजिटिमेट नहीं होंगे। हिंदू मैरिज की कुछ ज़रूरी कंडीशंस ऐसी भी हैं जिनको ना मानने पर या उनका उल्लंघन करने पर 2 साल की कड़ी सज़ा और 1 लाख रुपए तक का जुर्माना भरना पड़ सकता है। ये भी जान लेना आपके लिए ज़रूरी है कि अगर आप कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना चाहती हैं तो आप किस कोर्ट में अपनी अर्जी दे सकती हैं। यहाँ मल्टीपल ऑप्शंस होते हैं और इनमें से किसी एक जगह की फैमिली कोर्ट को आप चुन सकती हैं। पहली वो जगह जहाँ आपकी शादी हुई थी, दूसरी वो जगह जहाँ पिटिशन फाइल करते वक्त प्रतिवादी या रिस्पोंडेंट रहता हो, या वो जगह जहाँ आखिरी बार दोनों पार्टीज इकट्ठी रही हो। अगर महिला ऐसा कोई केस फाइल कर रही है तो केस फाइल करते समय वो जहां रहे या फिर जहां प्रतिवादी या रिस्पोंडेंट के जीवित होने की पिछले 7 साल में कोई खबर ना हो, तो ऐसे में भी जहां वो रह रही है वहां से ही केस फाइल कर सकती है। इस कानून के अंतर्गत जहां दो पक्षों के बीच केस पेंडिंग चल रहा हो, वहां पति या पत्नी दोनों में से कोई भी जिसके पास खुद को मेंटेन करने के लिए सफिशिएंट इनकम ना हो, वो अपनी जायज़ खर्चों के लिए कोर्ट में एप्लीकेशन लगाकर गुजारा भत्ते की मांग कर सकती है। ये तो हम सब जानते हैं कि कोर्ट परमानेंट एलिमनी और मेंटेनेंस दे सकता है, लेकिन यहाँ ये जान लेना भी ज़रूरी है कि मेंटेनेंस सिर्फ तब तक के लिए दी जाती है जब तक उसे पाने वाला व्यक्ति जीवित हो। और कोर्ट के पास ये भी पावर होती है कि यदि सर्कमस्टांसेस में परिवर्तन आ जाए तो वो अपने किए हुए ऑर्डर को बदल सकता है। मान लीजिए कि कोर्ट ने ये ऑर्डर किया कि पति हर महीने पत्नी को 50,000 रुपये मेंटेनेंस के लिए देगा, तो अगर इस ऑर्डर के बाद पत्नी की मृत्यु हो जाती है तो पत्नी के रिश्तेदार इसके हकदार नहीं बन जाते, या फिर पत्नी divorce के बाद दोबारा शादी कर लेती है तो भी पति कोर्ट में अर्जी देकर मेंटेनेंस के ऑर्डर में बदलाव की मांग कर सकता है।
वहीं अगर मान लीजिए कि पत्नी किसी ऐसी बीमारी से ग्रसित हो जाती है जहां उसके खर्च बढ़ जाते हैं, तो वो भी कोर्ट में अर्जी देकर मेंटेनेंस बढ़ाने की गुहार कर सकती है। मतलब ये हुआ कि परमानेंट मेंटेनेंस भी पूरी तरह परमानेंट नहीं होती और इसमें बदलाव हो सकता है। इस कानून के सेक्शन 22 में ऐसा प्रावधान भी है कि ऐसी सभी प्रोसीडिंग्स इन कैमरा होंगी, यानी जो पार्टी उस केस से संबंधित होगी सिर्फ वही कोर्ट में हो और ऐसे कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को किसी भी जगह प्रकाशित करना अलाउड नहीं होगा। इसका उल्लंघन करने पर 1000 रुपये तक के जुर्माने का प्रावधान है। लेकिन हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग्स कानूनी तौर पे प्रकाशित की जा सकती हैं। बच्चों की कस्टडी और प्रॉपर्टी को लेकर भी कोर्ट इसी कानून के अंदर फैसले कर सकता है और परिस्थिति के बदलने पर इन ऑर्डर्स में भी परिवर्तन कर सकता है। मैं आपको ये भी बताती चलूं कि जो लोग हिंदू मैरिज एक्ट के तहत शादी करते हैं, ये कानून उन पर लागू होता है। पहले ये जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं किया गया था, लेकिन 2019 के बाद ये कानून वहाँ भी लागू किया गया है। ये केवल हिंदुओं पर ही नहीं, बौद्ध, जैन और sikh धर्म के पालन करने वाले लोगों पर भी लागू होता है। वहीं अगर कोई मुसलमान, ईसाई, पारसी या ज्यू है तो उस पर हिंदू मैरिज एक्ट लागू नहीं होता। और साथ ही जो कोई व्यक्ति muslim, क्रिश्चियन, पारसी या ज्यू नहीं है और भारत में डोमिसाइल्ड है, उस पर भी यही कानून लागू होगा। आप यहाँ ये भी समझ लीजिए कि अगर एक बच्चा है जिसकी माँ हिंदू धर्म से है और पिता किसी दूसरे धर्म से, या इसका विपरीत भी हो सकता है, और ऐसे में अगर बच्चे की परवरिश हिंदू धर्म के मुताबिक की गई है तो ऐसे में भी हिंदू मैरिज अधिनियम ही उस पर लागू होगा और इसी के सारे प्रावधान उस पर लागू होंगे। और अगर कोई धर्म परिवर्तन करता है और इन्हीं में से किसी धर्म को अपनाता है तब भी हिंदू मैरिज एक्ट ही लागू होगा। इस कानून के अंतर्गत divorce और उससे जुड़े कुछ और मुद्दों को लेकर कानून में क्या प्रावधान है वो आप अगली वीडियो में देख सकती हैं। इसके अलावा भी अगर किसी लीगल मुद्दे पर आप हमसे जानकारी चाहते हैं तो ज़रूर लिखिए कमेंट बॉक्स में और जुड़े रहिए BBC Hindi news से।